हाँ गुड मॉर्निंग बाबू। class-9, ध्यान दो। एज यूजुअली जैसे पिछले दिनों हम लोगों ने क्लास वर्क में इन चीज़ों को ना समझने का प्रयास किया था, पीपल एज ए रिसोर्स का। और ये जहाँ तक तुम्हारा पीडीएफ है, Economic activities by men and women, ये भी हम लोगों ने कर लिया है। बट यहाँ दो फेज़ का तुम्हारा दिखाई देता है, जिसमें फर्स्ट फेज़ हम लोग का चैप्टर जो प्रारंभ हो रहा है, यानी कि जो ओवरव्यू है, इंट्रोडक्शंस हैं, या उसमें दो स्टोरी जो तुम्हारी दी हुई है, ये सकल का और विलास का, उसके से स्टडी के माध्यम से हम लोग कुछ ऐसे बेसिकली चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं कि कैसे इंफॉर्मेशन जो ये कैसे स्किल के कारण कोई भी पर्सन जो होता है हमारा स्किल बन जाता है, ठीक है। और कैसे कोई अगर अच्छी एजुकेशन हासिल नहीं करता है, उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है, तो कैसे वो हमारा एक नेशनल एसेट की जगह पर एक नेशनल लाइबिलिटी के तौर पर हमारा निकल करके सामने आता है। तो इसमें एक्चुअली क्या है कि देखो, पीपल एज ए रिसोर्स में जो संसाधनों का जो हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं या उसके जो क्वालिटी एंड मॉडिफिकेशंस की जो हम लोग बातें करते हैं, तो उसमें बहुत सारे ऐसी बातें होती है जहाँ पर हमें इन चीज़ों का समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। जैसे अभी आज के वर्तमान संदर्भ में देखो कि शिक्षा का स्तर क्या है, स्वास्थ्य का स्थिति कितनी गंदी है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह डेवलप हो भी रहा है तो सुविधाएँ न के बराबर है। इसके बाद में ड्यू टू मतलब अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोज़गारी के कारण जो आय के स्रोत हमारे हैं वो काफ़ी दिनों दिन सीमित होते चले जा रहे हैं। नतीजा ये है कि उस इनकम का मतलब एक कमी होने के कारण घर के जो ये डाइट कल्चर्स वगैरह हमारी होती है उस पर भी एक गंदा असर पड़ता है, जिससे कारण होता क्या है कि बच्चे जो होते हैं कुपोषित पैदा ही हो रहे हैं, है ना, जिसको मेलन्यूट्रिशंस वगैरह कहते हैं हम लोग। कुपोषण का जो स्तर है, ये बच्चे जन्म लेने के बाद में कुपोषित होते हैं ऐसा नहीं है, बच्चे कुपोषित ही पैदा होते हैं, क्योंकि गरीब माँ बाप जो होते हैं ना, अशिक्षित और जो बेरोज़गार माँ बाप होते हैं, उनके संतति यानी कि जो ये उसको हम लोग बोलते हैं हिरार्कियली जो कुछ ऐसे अनुवांशिक गुण हमारा होता है, बच्चों में भी हस्तांतरित हमारा होता है। तो ये due to lackness of money और due to lackness of knowledge, due to lackness of awareness, नतीजा ये होता है कि विकल अंग जिसको हम लोग कहते हैं, उसमें कुछ न कुछ डिसेबिलिटी बच्चों में बाई बर्थ ही हमारी हो जाती है। तो तुम सोचो कि देश की 140 करोड़ जनसंख्या में अगर हम शिक्षा का मैटर हो, स्वास्थ्य का मैटर हो, उसके बेसिक नीड की बातें हो, उसके प्रति व्यक्ति आय की जो बातें होती है, जिसको हम लोग नेशनल ये एवरेज इनकम भी हम लोग कहते हैं, अगर इस स्थिति को अगर ना सुधारा जाए, I mean to say that कि जो पांच हमारी बेसिक ज़रूरतें हमारी होती है, जिसमें तीन की क्लासिफिकेशन तुम्हारे इस चैप्टर में भी दिए हुए हैं, जिसमें जब हम क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन आगे पढ़ेंगे इसमें इसी चैप्टर में तुम्हारा दिए हुए हैं, इसलिए मैं इसको ब्रीफिंग भी कर रहा हूँ। क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन पर जब चर्चा होगी तो उसमें हेल्थ, एजुकेशन और इनकम, ये तीन चीज़ों पर जिक्र हमारा होगा। तो देखो इसमें होता क्या है कि जैसे कि पांच बेसिक नीड जो मैं बराबर प्राय तुमको क्लास में बताता हूँ कि रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा और स्वास्थ्य, है ना, ये पांच हमारी बुनियादी ज़रूरतें होती है, बेसिक नीड्स हमारी होती है, बेसिक नीड होती है जो हर एक व्यक्ति की पहुँच में हमारी होनी चाहिए। और नहीं तो फिर इसके संदर्भ में तुम देखोगे जो सकल और विलास की कहानी जो हमारी होती है, उसमें जो ये virtuous cycle and vicious cycle का जो संदर्भ हमारा देखने को मिलता है कि एक कुचक्र और एक अच्छी स्थिति में ठीक ढंग से जो कार्य करने की जो प्रक्रिया हमारी प्रारंभ हो जाती है, तो इसकी शुरुआत हमारी यहीं से होती है। तो अब देखो रोटी, कपड़ा, मकान जो है, तीन अगर बुनियादी ज़रूरतों को फुलफिल करना है हमें, तो रोटी का संबंध यहाँ पर है केवल ये नहीं कि पेट भर लेना, आपका रोटी का संदर्भ है कि आपकी डाइट इतनी ज़्यादा हेल्दी होनी चाहिए कि उससे आपकी शारीरिक सक्रियता और मानसिक सक्रियता, मैं तो थोड़ा सा मानसिक सक्रियता पर ज़्यादा बल देता हूँ क्योंकि फिजिकल फिटनेस की तरफ लोग बहुत ज़्यादा आजकल ध्यान दे रहे हैं, लेकिन माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और इसके जो योगा, प्राणायाम, एक्सरसाइज वगैरह से अगर हम अपनी मन को कैसे स्वस्थ रखें, इसके प्रति बहुत कम लोगों में जागरूकता देखने को मिलती है। खास करके जहाँ से हम लोग बिलोंग करते हैं, बिहारी रीजन्स वगैरह में किसी भी तरीके से फिजिकली देखने में अगर कोई व्यक्ति अगर ठीक ठाक दिखता है तो उसको एक स्वास्थ्य का पैमाना मान लिया जाता है, तो ऐसा नहीं है। तो इसमें होता क्या है कि अगर हम रोटी की बातें करें, कपड़ा, कपड़ा भी एक तुम्हारा सोशल प्रेस्टीज और स्टेटस का विषय होता है। ऐसा नहीं है कि मतलब आप स्टाइलिश और जो कुछ ऐसे फंकी ढंग से कपड़े पहनते हैं तो उसके कुछ समाज में कम से कम इज्जत बचाने के लिए मतलब मिनिमम तुम्हारे पास में एक कॉटन्स होना चाहिए, ढंग का कॉटन होना चाहिए एक स्तर का। इसके बाद में रोटी, कपड़ा हो गया और मकान। मकान में भी संदर्भ भी तुम देखोगे आज के आय के स्तर इतनी ज़्यादा निम्न होती चली जा रही है कि एक रूम में रहना पड़ रहा है लोगों को, या आ, आ, कह सकते हो कि एकोमोडेशंस कुछ इस तरीके के हैं कि लेडीज़ और जेंट्स को लेकर के कंफर्ट हमारा नहीं रहता है, या काफ़ी मतलब निम्न स्तर के जो सुविधाएँ हमारी होती है उसमें गुजर बसर लोगों को करना पड़ता है। या गरीबी का स्तर इतनी ज़्यादा ख़राब है बिहार में कि झुग्गी झोपड़ियाँ यानी कि स्लम एरियाज़ वगैरह तुम देखोगे कि बहुत बड़े स्तर पर तुमको देखने को मिलता है। तो ये जो तीन हमने बेसिक नीड बताया अभी, जो एकदम बुनियादी, जो असभ्य जो थे वो भी इतना सिक्योर करने का प्रयास करते थे, मकान की तरफ में, कॉटन की तरफ में नहीं भागते थे, लेकिन धीरे धीरे सिविलाइजेशन हमारी जो डेवलप हुई तो उसमें उन चीज़ों को भी रिक्वायरमेंट उनको महसूस होने लगे, और आज वर्तमान संदर्भ में भी देखा जाए तो। तो ये जो तीन बेसिक जो बुनियादी हमारी ज़रूरतें हो गई। इसके अलावा अगर एक अच्छा हेल्थ सिक्योर रखना है तो आपको मेडिकल ट्रीटमेंट, मेडिकल कंसल्टेंट की रिक्वायरमेंट होगी। इसके अलावा एक एजुकेशनल व्यवस्था यानी कि एक अच्छे शिक्षा की व्यवस्था के लिए आज तुम देखो कि कितना ज़्यादा शिक्षा का व्यवसायीकरण हो चुका है कि अगर पेटी इनकम वाले, बात को समझने की कोशिश करना है, पेटी इनकम यानी कि छोटी जॉब पेशा करने वाले लोग जिनकी इनकम काफ़ी निम्न से निम्नतम है, वैसे लोग अपने बच्चों को आ, ये आ, जैसे कि तुम्हारी आज के जो सी बी एस ई या तमाम प्रकार के ऐसे जो हमारे बोर्डिंग स्कूल वगैरह हैं वहाँ पर वो शिक्षा नहीं दे सकते हैं। और सरकारी स्कूलों की स्थिति काफ़ी दयनीय है। सरकार का सरकार तमाम व्यवस्था देती है, लोगों को प्रलोभन देती है प्रमोट करने के लिए कि बच्चे शिक्षा के प्रति जागरूक हों, स्कूल आए, इसमें तुम्हारा खिचड़ी हो गया, साइकिल हो गया, पोशाक हो गया, किताब हो गया। इसके बाद भी जो एक परसेप्शन जो दिमाग में जनरेटेड है या जो वास्तविकता सच्चाई है सरकारी विद्यालयों की, वहाँ पर बहुत अच्छी शिक्षा नहीं मैसर हो पाती है। इसके अलावा छोटे छोटे नौकरी पेशा जॉब व्यवसाय करने वाले जो लोग होते हैं, उनके गार्जियंस वगैरह जो होते हैं, उनको इतनी ज़्यादा व्यस्तता होती है कि वो अपने बच्चों के लिए समय नहीं निकाल पाते हैं। तो इन हालातों में उनका शिक्षा का भी स्तर जो हमारा काफ़ी निम्न हो जाता है। तो इस कुछ ऐसे ही कहानियाँ तुम्हारी शकल और विलास की है, जिस पर हम लोग केस स्टडी करेंगे। तो वहाँ पर एक कहानी है, तुम लोग पढ़ भी चुके हो, क्लास वर्क भी हम लोग कर चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं इसमें ब्रीफिंग तुम्हारा मैं करूँगा। तो ये तमाम ऐसी बुनियादी ज़रूरतें हैं जहाँ पर हम अगर बचपन से ही बच्चों को अगर एक क्या कहते हैं, पहुँच के दायरे में रखें तो एक हम स्किलफुल पॉपुलेशन जिसकी हम लोग एक्सपेक्टेशन करते हैं कि कुशल जो एक जनसंख्या होती है, स्वस्थ जनसंख्या होती है, नॉलेजफुल हो, अवेयर हो, या एक सशक्त तुम कह सकते हो कि और स्वस्थ पॉपुलेशन हमारी जो तैयार होगी तो वो चल के आगे चल के सशक्त हमारे समाज का निर्माण कर सकता है। तो एक सशक्त परिवार से सशक्त समाज का निर्माण होता है, एक सशक्त समाज से एक हमारे सशक्त राष्ट्र का निर्माण होता है। और किसी भी राष्ट्र की जो, किसी भी नेशन की जो हमारी एक किसी फिलोसफर ने कहा है कि किसी भी देश की अगर समृद्धि और उसके ताकत का अगर अंदाज़ा लगाना है तो वहाँ की जनसंख्या का ना डेमोग्राफिकल रिपोर्ट के एनालिसिस कर लीजिए कि वहाँ की जनसंख्या कितनी स्वस्थ है, कितनी पढ़ी लिखी, शिक्षित और जागरूक है, है ना, या समाज के तय मानकों पर लॉ एंड ऑर्डर को फॉलो करने की कितनी क्षमता उनके अंदर में है, उसके आधार पर तुम तय कर सकते हो कि उस देश की जो आर्थिक और सामाजिक या शैक्षणिक या सांस्कृतिक तमाम प्रकार की ऐसी जो भी अचीवमेंट हमारी होती है, उपलब्धियाँ होती है, ये अपने आप हमारा तय हो सकता है। ठीक है, तो देखो यहाँ से हम लोग प्रारंभ करते हैं। ये तो मैंने इंट्रोड्यूस किया, इंट्रोडक्शन था, थोड़ा मेरा हो जाता है इस तरीके से चीज़ों को थोड़ा डील करना बहुत अनिवार्य हो जाता है बच्चों के लिए, न तो फिर तो किताब ही पढ़ लेगा बच्चा, तो इसलिए ब्रीफिंग मैंने कर दिया कि इसी बेस पर हमारा होगा। तो टॉपिक से ही पहले प्रारंभ हम करते हैं, पीपल एज ए रिसोर्स, संसाधन के रूप में लोगों का क्या महत्व हमारा होता है। और इसमें ओवरव्यू जो कर रहा है कि the chapter people as a resource is an effort of the explain population as an asset for the economy rather than a liability. बात वही आ गई कि यहाँ पर जनसंख्या का जो दायित्व है ये एक राष्ट्रीय परिसंपत्ति के तौर पर हमारे इसकी व्याख्या की जानी चाहिए, न कि राष्ट्रीय दायित्व के तौर पर। ना तो फिर आज की डेट में देखो, अब तो एक बढ़िया माहौल है तुम्हारा चुनाव का, जिसमें पूरा ड्रामा चल रहा है कि कोई कह रहा है कि हम पक्का मकान दे देंगे, कोई कह रहा है कि नल में जल पहुंचा देंगे, कोई कहता है कि नली बना देंगे, कोई कहता है कि गली बना देंगे। अब या इवन तुम्हारा कोरोना के कारण जो स्थिति पैदा हुई है अनएम्प्लॉयमेंट की या इकोनॉमिकल जो डाउनफॉल की स्थिति, जो आर्थिक हमारा संकट पैदा हो गया है, ये तो पूरी सरकार की व्यवस्था का पोल खोलने के लिए काफ़ी है। ठीक है, तो आज के संदर्भ में देखो कि आप कहते हैं कि मकान देंगे, आप कहते हैं कि हम उसके बच्चों को पढ़ाएंगे, तो मैं तो बार बार कहता हूँ कि आप इतनी जो लायबिलिटी का जो एक निर्वहन किया जा रहा है सरकार की तरफ में, उसके फादर को जॉब दो। उसके फादर को अगर जॉब लग जाती है तो फिर इन चीज़ों पर कोई जिक्र करने की ज़रूरत ही नहीं होती है। दूसरे के बाल बच्चे को आप क्यों पालिएगा? उसको अगर व्यवसाय दे दो तो सम्मान से वो जीने का भी हकदार हो जाएगा। और नहीं तो जिसके पास में अच्छी अगर जॉब जॉब नौकरी वगैरह नहीं है या जिसकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, उसको कहीं ना कहीं एक सामाजिक अपवर्जन का, जिसको सोशल एक्सक्लूजन हमारा कहा जाता है, सामाजिक अपवर्जन का उसको शिकार होना पड़ता है। वो आ, उसकी डिग्निटी जो होती है हमारी प्रभावित होती है और उसके एक इन्फीरियर फीलिंग के साथ में लोग उसको साथ बिहेव करते हैं, ट्रीट करते हैं। तो एक सामाजिक पहचान भी उसे मिलेगी, उसको आर्थिक सबल भी प्रदान हमारा होगा, है ना, और उस सम्मानजनक तरीके से जीवन का निर्वाह भी हमारा कर सकता है, बच्चों को सर्वाइवल भी हमारा कर सकता है। तो यहाँ ये इकोनॉमिकल एसेट की बातें हमारी यहाँ पर की जाती है। Population becomes human capital when there is a investment made in form of the education, training and medical care. In fact, human capital is to the stock of the skill and um, productive knowledge.
And embroiled in them. इसमें दे रहा है कि जब शिक्षा, प्रशिक्षण और चिकित्सा सेवाओं में निवेश किया जाता है, वही जनसंख्या मानव पूंजी में बदल जाती है। जैसा कि मैंने, मैं प्राय क्लास में बोलता भी हूँ कि आरंभिक समय में अब जैसे बच्चा है, उसको एक अच्छा फूड देना, उसको एक अच्छा मेडिकल केयर देना, उसको अच्छा स्कूल्स में भेजना, तो खर्च है। ऐसा नहीं है कि मम्मी पापा जो हैं उनको खर्च का सामना, चूँकि आजकल जितनी भी बातें हैं अच्छी फूड की अगर आ, मतलब अवेलेबिलिटी की बातें की जाए, एक अच्छा मेडिकल केयर की बातें की जाए, एक अच्छे स्कूल्स में बच्चे की भेजने की, तो वो शुरुआत में जो हमारा इन्वेस्टमेंट है ना, वही रिटर्न आता है, मानव पूंजी में बदल जाती है। और यही इंसान जो होता है जिसको ट्रेनिंग दिया गया, स्किल दिया गया, मेडिकल केयर दिया गया, उसको न्यूट्रिशन डाइट दिया गया, ये आगे चल के वही बच्चा जो है वो मतलब घर की जिम्मेवारियों को संभाल पाता है सही ढंग से, और समाज के लिए भी कहीं ना कहीं वो खतरा नहीं बन पाता है, और एक अच्छी सोसाइटी का फॉर्मेशन हमारा होता है। तो मानव पूंजी का फॉर्मेशन हमारा इस तरीके से ह्यूमन कैपिटल का फॉर्मेशन हमारा होता है। तो दे रहा है कि वास्तव में जो रियली देखा जाए तो मानव पूंजी जो होती है व्यक्ति की कुशलता, और उसमें निहित उसका जो प्रोडक्शंस होता है हमारा, उत्पादन के लिए जो ज्ञान का स्टॉक हमारा होता है, यही तुम्हारी एक मानव पूंजी हमारी कहलाती है। ठीक है, तो दे रहा है कि people as a resource is a way of the referring to the country working people in terms of their existing produce, uh, productive skills and ability and looking at the population from the productive aspect emphasize its ability to contribute it the creation of the gross national product. संसाधन के रूप में जो लोग हैं वर्तमान में उत्पादन कौशल और क्षमताओं के संदर्भ में किसी देश की कार्यरत लोगों का वर्णन करने का एक तरीका हमारा होता है कि कितने लोग स्किलफुल हैं, कितने लोग नॉलेजफुल हैं, कितने एजुकेटेड हैं, कितने हेल्दी हैं। और ये उत्पादक पहलू की दृष्टि से देखा जाए, प्रोडक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, तो जनसंख्या पर विचार करना एक्चुअली हमारा जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि जो सकल घरेलू उत्पाद जो हमारा होता है उसकी सृजन करना और उसके उत्पादन पर उसके योगदान में क्षमता पर बल देने के बराबर हमारा माना जाता है। वहीं दूसरी तरफ दे रहा है कि like other resources population also is a resource of the human resource and this is an positive side of a large population that is often overlooked when we look only at the negative side and con- consider considering only of the problems of the providing the population with the food, education and the access of the health facility. When the exercise human resource is a further development by the becoming more educated and healthy. We call it human capital formation that adds to the productive power of the country just like a physical capital formation.
हम लोग सेकंड पैराग्राफ में हैं, तो इसमें दे रहा है कि यह विशाल जनसंख्या जो है, एक बड़ी जनसंख्या जो हमारी होती है, एक सकारात्मक पहलू के तौर पर हमें इसे देखना चाहिए और यह प्रायः उस वक्त इसको अनदेखा कर दिया जाता है जब हम इसके नकारात्मक पहलुओं को देखते हैं। जैसे इसमें फूड की बातें हो जाएगी, एजुकेशन की बातें हो जाएगी, हेल्थ फैसिलिटी की जो बातें हो जाएगी हमारी। ये जनसंख्या के पहुंच तक से संबंधित समस्याओं पर विचार करते समय जब हम इसमें मानव संसाधन को और अधिक शिक्षा तथा स्वास्थ्य द्वारा विकसित किया जाता है, अतः हम इसे मानव पूंजी निर्माण भी कहते हैं, है ना। अगर इस प्रकार की बुनियादी ज़रूरतों को अगर हम उपलब्धता के संदर्भ में लाने का प्रयास करते हैं, पहुंच में अगर सबके बाद में एक्सेस कर सकता है हर एक व्यक्ति, तो उसको हम लोग ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन करते हैं, जो भौतिक पूंजी निर्माण की ही भांति देश के उत्पादन शक्तियों में वृद्धि हमारी करती है। अब ईंटा मकान रोड सब जोड़ दो तो बनाएगा कौन? बनाएगा स्वाभाविक है, एक अच्छे इंजीनियर की रिक्वायरमेंट होगी, पुल बनाना एक अच्छे रिक्वायरमेंट की, स्कूल्स में आपको एक अच्छे शिक्षक की रिक्वायरमेंट होगी। आज जो भी तमाम देखो मानव पूंजी का फॉर्मेशन है, तो भौतिक पूंजी जो हमारी यानी कि फिजिकल फॉर्मेशन जो हमारे होते हैं, उससे कहीं वो ज़्यादा इसकी अहमियत हमारी बढ़ जाती है। So investment in human capital through education, training, medical care and yields a return just like a investment in a physical capital. ये कह रहा है कि मानव पूंजी में जो निवेश हमारा होता है, जिसमें शिक्षा हो गया, प्रशिक्षण हो गया, अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं हमारी हो गई, ये भौतिक पूंजी की ही भांति एक हमारा रिटर्न प्रोवाइड करता है। जैसे मान लो कि भौतिक पूंजी में बहुत ज़्यादा नहीं समझ समझ में आता होगा, तो मान लो कि किसी की अगर ज़मीन है, घर में ज़मीन है, या पटना में ही किसी ने बिल्डिंग बना लिया है, तो बिल्डिंग बना लिया है या ज़मीन है तो उसका रिटर्न आता है ना, या अगर उसने दुकान ही चलाया चला रहा है, तो जो भी एक जो भौतिकता दिखाई देती है उत्पादन के तौर पर हमारा होता है, वो एक रिटर्न होता है। उसी तरीके से मानव पूंजी भी एक अच्छी इन्वेस्टमेंट के साथ जो हमारी जिसकी प्रारंभ होती है, जहाँ पर अच्छा मेडिकल केयर हो, अच्छी फूड हो, अच्छी एजुकेशन की व्यवस्था जहाँ पर की जाती है, यही सब बच्चे आगे चल के, है ना, डॉक्टर्स बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, एडवोकेट बनेंगे, जज बनेंगे, ब्यूरोक्रेट बनेंगे, बड़े बड़े अधिकारी अफसर्स वगैरह भी बन सकते हैं हमारे, है ना। या एटलीस्ट मान के चलो कितना बड़ा अधिकारी और तमाम प्रकार की जो चीज़ों का मैंने जिक्र किया, अगर नहीं भी बन पाया तो कम से कम इतना तो ज़रूर उसका विवेक काम करेगा कि समाज में किस प्रकार के बिजनेस व्यवसाय करके अपने घर परिवार को सम्मानजनक तरीके से गुजारा किया जा सकता है, है ना। तो ये उसकी कह रहा है कि रिटर्न बैक हमारा फिजिकल कैपिटल की तरह ही हमारा ह्यूमन कैपिटल भी रिटर्न बैक देता है। इसके बाद में दे रहा है कि अधिक शिक्षित और बेहतर प्रशिक्षण प्राप्त लोग जो होते हैं उत्पादकता के कारण हमारे अधिक आय के साथ ही अधिक स्वस्थ लोगों की उस उत्पादकता के रूप में इसे प्रत्यक्ष रूप से देखा जा सकता है। एक छोटा सा ब्रीफिंग दिए हुए भारत में हरित क्रांति का बारे में कि कैसे ये एक अच्छी स्किलफुल पॉपुलेशन हमारी होती है कि कैसे प्रोडक्शंस को ना बूम कर सकती है। तो इसमें दे रहा है कि एक बेहतर उत्पादन प्रौद्योगिकी के रूप में अधिक ज्ञान, है ना, रूपी अत्यंत दुर्लभ भूमि संसाधन की उत्पादकता में तीव्र वृद्धि ला सकता है, जिससे भारत में सूचना प्रौद्योगिकी की क्रांति उसका एक एग्जाम्पल है। आज देखो कोरोना काल में अगर आईटी नहीं होता तो शायद हम आप एक दूसरे से इंटरेक्ट नहीं हो पाते। लेकिन आज क्या है, थोड़ा अगर पैसा इन्वेस्ट करो, है ना, थोड़ी आपके पास में कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए, पाम टॉप लैपटॉप चलाने आता आना चाहिए, तो खूब बढ़िया से ऑडियो विजुअल मीडिया से भी लोग पढ़ रहे हैं, वीडियो कॉलिंग्स के भी माध्यम से पढ़ रहे हैं। तो ये क्यों हुआ? जब एक अच्छे हमारे आईटी प्रोफेशनल्स पैदा हुए, और आईटी प्रोफेशनल पैदा हुए हमारे पढ़ने लिखने से, रिसर्च से, स्किल से, है ना, ऐसा। या इसके अलावा तुम्हारा दे रहा है कि भौतिक मशीनरी और प्लांट की अपेक्षा मानव पूंजी के महत्व इस प्रकार उच्च स्थान प्रदान हमारा किया जाना चाहिए। इसमें सूचना प्रौद्योगिकी की क्रांति जो हमारी होती है, आईटी रिवॉल्यूशन जिसको हम कहते हैं, या तुम्हारा ग्रीन रिवॉल्यूशन भी, तुम्हारे इसमें बुक में ग्रीन रिवॉल्यूशन की भी चर्चा किया गया है। जो ये प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया जो है, भारत सरकार के जो योजना आयोग है, उसके पैरामीटर से ना इन चीज़ों का जिक्र किया गया। हरित क्रांति में तुम्हें पता होना चाहिए, एम एस स्वामीनाथन के लीडरशिप में आ, आ, इसी देश के संसाधनों में ना गेहूं का एक रिकॉर्ड उत्पादन हमारा 1966 में किया गया था। और आज के डेट में वर्तमान में तुम्हारे एम एस स्वामीनाथन हमें जिंदा भी हैं, जिन्होंने साइंटिफिकल अप्रोच से, जिसमें high yield varieties, even scientifical approach of the ploughing, ज़मीन की जुताई करना, या scientifical approach of the cultivational work, जैसे तुम्हारा uh, ये क्रॉप साइकिलिंग है ना, इसके अलावे उसका एक ये स्टॉक वेरिफिकेशन, इसके अलावे तुम्हारा उसकी पैकिंग, उसकी ट्रांसपोर्टेशन, सप्लाई चेन, तमाम प्रकार की चीज़ों पर ना काफ़ी अच्छे से प्रयास किया गया एक प्लान्ड वे में, तब जा कर के कहीं ना कहीं ये चीज़ें सिक्योर हो पाई। और आईटी तो खैर आज के डेट में इतना बड़ा रिवॉल्यूशन है कि कहा नहीं जा सकता है, है ना। आईटी जो है एक बहुत बड़े रिवॉल्यूशन के तौर पर उभर करके हमारा सामने आया है। तो यहाँ पर ये ओवर भी तुम लोगों ने कर लिया है। नेक्स्ट आगे हम लोग बढ़ते हैं। हाँ, डिस्कस करने के लिए कह रहा है, चर्चा करने के लिए बोल रहा है कि टू पॉइंट वन जो फोटोज़ तुम्हारा मानव पूंजी के तौर पर दिए हुए हैं यहाँ पर, इसको देख लेना। डिस्कस तो लोग करते नहीं हो, खाली कहानी सुनने में मन लगता है तो कहानी सुनो, नहीं डिस्कस करना तो कोई बात नहीं है। जैसे इसमें दे रहा है कि आप बता सकते हैं कि डॉक्टर जो है, टीचर है, इंजीनियर है, और जो दर्द अर्थव्यवस्था है किस प्रकार परिसंपत्ति हमारी है। तो अगर एक एक करके हम चर्चा करें, जैसे यहाँ तुम डॉक्टर को देखो तो डॉक्टर कैसे तुम्हारे लिए नेशनल एसेट है। आज कोरोना काल में सोचो कि अगर डॉक्टर नहीं होते, सपोज दैट नहीं होते, या रिसर्च वगैरह हमारा ढंग का नहीं हुआ होता, तो क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि लाखों लोग मरते क्या?
है ना? गली में लोग बिलबिलाते हुए मरते, उठाने वाला कोई नहीं मिलता। तो तुम सोचो कि कितना बड़ा दहशतगर्दी समाज में पैदा हो जाता है और अर्थव्यवस्था की तो स्थिति खतरनाक है ही। अगर ये लोग सावधानी बरतने के लिए कह रहे हैं या तमाम प्रिकॉशन लेने के लिए कह रहे हैं, तब ना तुम मेडिकल के खर्च से बचे हुए हो। कहते हैं ना कि precaution is better than cure तो ये भी तो डॉक्टर ही बताएगा ना कि कितना खतरनाक है। तो अगर मान लो कि घर में चार मेंबर हैं, चार मेंबर में संजोग से किसी को कोरोना ना हो, भगवान करे लंबी आयु उनकी हो, लेकिन किसी एक व्यक्ति विशेष को कोरोना हो जाए, किसी एक व्यक्ति को डेंगू हो जाए तो अंदाज़ा लगाओ कि दो दो लाख रुपए अगर इन्वेस्ट करना हो उनके लाइफ को बचाने के लिए, लाइफ बच जाएगा तो कितना वो स्वस्थ रहेंगे, इसकी भी कोई गारंटी हमारी नहीं है, हैं? या एक सस्ते मेडिकल केयर में तुमको सुरक्षित रखने की बात जो की जा रही है तो ये तो स्वाभाविक तौर पर नेशनल एसेट ही हमारा होगा, है ना? अब देखो इसमें कह रहा है कि टीचर के बारे में कि टीचर तुम्हारा कैसे नेशनल एसेट के तौर पर बिहेव करता है। अब मान लो कि मैं ही एक टीचर हूँ, है ना? एक क्लास में औसतन मैं चालीस से पचास बच्चों को सोशल स्टडीज़ की ये शिक्षा देता हूँ तो समाज को पहचानने में तुम्हें मैं मदद करता हूँ तुम्हारी सामाजिक पहचान, राजनीतिक समझ विकसित करता हूँ। तो इस तरीके से एक समाज में एक जो सिविलाइज पॉपुलेशन फॉर्म करने का दायित्व तो मेरे ऊपर में है, कंधों पर। अगर मैं दिन भर में तीन सौ बच्चों को भी ट्रेंड करता हूँ, उसको कुशलता प्रदान करता हूँ, उसको चीज़ों को समझाने का प्रयास करता हूँ तो डेफिनेटली यही सब बच्चे आगे चल के सिविलाइज नेचर के जब बनेंगे तो क्रिमिनल क्राइम कम होगा हमारा, क्रिमिनलाइजेशन हमारे समाज की कम होगी, क्राइम कम होंगे, वो सब बच्चे एक अच्छी ये क्या कहते हैं, मानव भावना के साथ में मानवता के संदर्भ में आगे बढ़ेंगे, काम करेंगे। तो ये तमाम ऐसी व्यवस्थाएँ हमारी होती हैं। ये केवल प्राइमरी और सेकेंडरी लेवल की ही बातें नहीं है। तुम आगे चल के पढ़ाई करोगे तो टीचर फिर तुमको मिलेंगे ये एडवांस स्टडी करने के लिए भी, हायर एजुकेशन वगैरह में भी तुमको लोग मिलेंगे, तब ना तुम डॉक्टर, इंजीनियर या समथिंग जो कुछ भी बनोगे। तो तुम्हारी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने में टीचर्स का भी बहुत बड़ा रोल है। तो राष्ट्र निर्माण का काम हम लोग भी कर रहे हैं, हम लोग तो कुछ ज़्यादा ही कर रहे हैं, है ना? अरे एक छोटा बच्चा जो होता है वो कच्ची मिट्टी की तरह होता है, उसको एक अच्छा शेप देना, समाज में एक अच्छी व्यक्तित्व का निर्माण करना, तमाम प्रकार के ऐसे कार्य हमारे होते हैं जो हम सभी लोग कर रहे हैं। तो एक नेशनल एसेट के तौर पर देखा जा सकता है। इसके अलावा इंजीनियर की जहाँ तक बात है, आज के डेट में देखो अगर आईटी को अगर डेवलपमेंट की बातें करें, एक अच्छे पुल की बातें करें, एक अच्छे प्लेग्राउंड की बातें करें, एक अच्छे रोड कंस्ट्रक्शन की बातें करें, एक अच्छे अच्छे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की बातें करें, तो बिना एक स्किलफुल इंजीनियर के तो संभव है नहीं, है ना? तो ये भी हमारे देश के राष्ट्र निर्माण में मदद करता है। और इवन जो इसमें दर्जी की जहाँ तक बात कर रहा है, तो कोई सोच रहा होगा कि दर्जी कैसे मदद कर रहा है, तो डेफिनेटली दर्जी भी मदद कर रहा है। तुम्हारा अच्छा सूट बनाना, अच्छा पहनावा के लिए बनाना, सेल्फ से तो तुम ऐसा कर नहीं सकते हो, उसके बदले तुम केवल उसको पैसा देते हो। तो समाज में एक सभ्य जो पहनावे की जो विकसित हमारी व्यवस्था दिखाई दे रही है, इसमें कहीं ना कहीं दर्जी का तो रोल है। अब वो अलग बात है कि लोग आजकल मतलब इस तरीके के कुछ बेढंगे टाइप के कपड़े पहनने प्रारंभ कर दिए हैं, तो उसमें दर्जी की कोई गलती नहीं है। आप जैसा ऑर्डर देते हैं उसके अकॉर्डिंगली वो बनाता है। लेकिन पहनावे के इतिहास में तुम लोग देखोगे आ, क्या कहते हैं, हिस्ट्री ऑफ क्लॉथिंग जो संदर्भ हमारा रहा है, उसमें बहुत सारे चीज़ों का विकसित विकास हमारा हो चुका है। और आज के वर्तमान दौर में हम सभी लोग pant, shirt, tie, shoe, blazer जो भी पहन रहे हैं या महिलाओं के जो परिधान हमारे होते हैं, इसमें एक बहुत बड़ा रोल हमारा दर्जी का है। तो ये भी एक राष्ट्र निर्माण का हमारा एक फैक्टर हो सकता है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट इसमें देखो, not only do more educated than the healthier population gain through higher incomes, है ना। ये कह रहा है कि उच्च आय से न केवल आर्थिक शिक्षित और अधिक स्वस्थ लोगों के लाभ होता है, बल्कि समाज को भी अप्रत्यक्ष तरीके से हमारा लाभ होता है, क्योंकि अधिक शिक्षित या अधिक स्वस्थ जनसंख्या का लाभ उन लोगों तक भी पहुंचता है जो प्रत्यक्ष रूप से उतने शिक्षित नहीं होते हैं या उतने स्वास्थ्य सुविधाएँ सेवाएँ उन्हें प्रदान नहीं की गई है। वास्तव में मानव पूंजी एक तरह से अन्य संसाधनों जैसे कि भूमि, वही बात पर चीज़ों का जिक्र करा है, भौतिक पूंजियों से काफ़ी श्रेष्ठ मानी जाती है, क्योंकि मानव संसाधन भूमि और पूंजी का उपयोग कर सकता है। भूमि और पूंजी अपने आप उपयोगी हमारे नहीं हो सकते हैं। अभी दे रहा है कि जो उच्च आय वाले लोग, अच्छी शिक्षित व्यवस्था और अच्छे स्वस्थ लोग जो होते हैं, उनका लाभ अप्रत्यक्ष रूप से। आप सोचो कि एक स्कूल चलता है तो तुम पढ़ने के लिए आते हो, तो अगर एक अच्छी आय वाली व्यवस्था नहीं होगी तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट नहीं हो सकते हैं। स्टाफिंग यानी कि तुम्हारा स्टाफ की नियुक्ति करने की ज़रूरत, तो पूंजी की ज़रूरत हमारी पड़ेगी, बिल्डिंग की रिक्वायरमेंट होगी, एक अच्छे विचार की रिक्वायरमेंट होगी। तो ये तमाम प्रकार की जो जगह हमारी शिक्षित और संपन्न लोग ही तो कर सकते हैं ना। उसमें कौन आते हैं? गरीब तबके के लोग आते हैं, मध्यम वर्गीय तबके के लोग आते हैं। उसमें शिक्षा के जहाँ तक सवाल है, बच्चा तो स्वाभाविक है कि कम शिक्षित है, वो शिक्षा गेन करने के लिए हमारा आता है। तो इस प्रकार से अप्रत्यक्ष रूप से समाज के जो वंचित तबका है या समाज के जो संघर्षशील जो समाज हमारा जिसको कहते हैं स्ट्रगलफुल लाइफ जो जी रहे हैं हमारे, उनको भी अपरोक्ष रूप से हमारा मदद मिलता है। इसके अलावा दे रहा है कि रियलिटी में देखा जाए तो मानव पूंजी जो होता है, अन्य मैं बार बार बोलता हूँ कि ह्यूमन रिसोर्स जो हमारा होता है, मानव संसाधन, ह्यूमन कैपिटल जो हमारा होता है, ये सभी संसाधनों में सबसे उत्तम माना जाता है। जैसे कि इसमें दे रहा है कि भूमि और पूंजी की जहाँ तक सवाल है, फिजिकल कैपिटल एंड जो लैंड की बातें हैं, उसका उपयोग संसाधन मानव करता है और भूमि पूंजी अपने आप उपयोगी नहीं हमारे सकते। आप कोई मान लो कि ज़मीन है, उसमें बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करके तुम स्कूल खोलोगे कि फैक्ट्री चलाओगे कि क्या करोगे, ये तो इंसान के ना बुद्धि विवेक पर हमारा काम करता है। अब इंडस्ट्रियल एरिया में स्कूल खोल दोगे तो ये तो नुकसान ही नुकसान हमारा हो जाएगा, या स्कूल वाले एरिया में इंडस्ट्री खोल दोगे तो रोज़ झगड़े फसाद ही हमारे होते चले जाएंगे। तो ये सब कुछ डिपेंड करता है हमारा ह्यूमन कैपिटल के ऊपर में कि वो कैसे हमारा इसको एंटरटेन करते हैं। इसके अलावा अनेक दशकों में भारत में विशाल जनसंख्या को एक परिसंपत्ति की अपेक्षा एक दायित्व माना जा रहा है। ये इसमें तो कुछ न कुछ नेताओं की जो हमारी बुजदिली है और उनका अपना एक मतलब देश की डेवलपमेंट और विकास को लेकर के बहुत ज़्यादा उनके पास में विज़न नहीं है। सब केवल वोट लेने के टाइम में ना नौटंकी ड्रामा लोग करता है और फिर इसके बाद में वो अपनी राह चलते हैं, पाँच साल तक फिर कान में तेल डाल के सो जाएँगे और आप अपना समझिए कैसे विकास होगा या नहीं। हाँ तो बिहार में देखो ये चुनाव के समय में forty six point something percent unemployment का रेट है। अब इसका अंदाज़ा लगाओ कि वही तो बोल रहा हूँ मैं, कोरोना ने पूरी कलई खोल दी है, चाहे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की बातें हो, चाहे एजुकेशन की बातें हो, चाहे इवन अब आज आई की जहाँ तक सवाल हो रही है कि बच्चों के पहुँच के एक इमेजिनेशन था कि सबके हाथों में मोबाइल फ़ोन है। आज स्थिति ये है कि चालीस से पैंतालीस परसेंट बच्चे अभी भी आईटी के दायरे में नहीं है, यानी कि उनका ऑनलाइन क्लास पॉसिबल हमारा नहीं है। हेल्थ में देखो कि कोरोना का जो मंत्री लोग हैं वो प्राइवेट हॉस्पिटल से जाकर अपना इलाज करा रहे हैं, सरकारी हॉस्पिटल में आम आदमी जाते हैं, मर रहे हैं। तो हेल्थ की भी कलई खुल गई हमारी। तो ये देश में एक राजनीतिक जो हमारा इच्छा शक्ति के अभाव के कारण या पॉलिटिकल जिसको विल पावर और जो एक अच्छी प्लानिंग न होने के कारण ये देश हमारा गरीबी, शिक्षा, बेरोजगारी, बेकारी, गिरता हुआ स्वास्थ्य हमारा परेशान है। न तो अगर एम्प्लॉयमेंट की स्थिति को सुधारा जाए, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह को डेवलप किया जाए तो आने वाले समय में चीज़ों को हम बदल सकते हैं। दे रहा है कि आवश्यक नहीं है कि विशाल जनसंख्या देश के लिए दायित्व ही हो। मानव पूंजी में निवेश के द्वारा इसे हम एक उत्पादक परिसंपत्ति में भी उनको बदल सकते हैं। उदाहरण के लिए सबसे सबके लिए शिक्षा की व्यवस्था, स्वास्थ्य की व्यवस्था, मॉडर्न टेक्नोलॉजी को प्रमोट करने की बात है, इंडस्ट्रियलाइजेशन, जो हमारे कृषि श्रमिक होते हैं उनका प्रशिक्षण की व्यवस्था और ऐसे बहुत सारे साइंटिफिकल रिसर्च की हमारी बातें इसमें की गई है। अगर इस तरीके के कार्यों को अगर हम करें तो मतलब जो नेशनल लाइबिलिटी है उसको हम नेशनल एसेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे देश की आज़ादी के समय में ना कुछ ऐसे नारे थे जिसमें जैसे कि जय जवान जय किसान का नारा लगाया गया था, है ना। ये लाल बहादुर शास्त्री ने उसमें उठाया था जय जवान जय किसान का। तो जय जवान जय किसान में क्या था कि देश की सुरक्षा प्रदान करने वाले जवानों की जय और देश की समृद्धि लाने के लिए जो किसान थे, अन्न उत्पादक जो थे हमारे, उनको जय जवान जय किसान कहा गया। यही वर्तमान दौर में तुम्हारा जब ये नाइनटीन सेंचुरी ट्वेंटी सेंचुरी जब निकल रही थी, उसमें एक नारा उसमें दिया गया कि जय जवान जय किसान जय विज्ञान, है ना। विज्ञान मतलब साइंटिफिकल अप्रोच को भी बढ़ावा दिया जाना चाहिए हमारा, चूँकि साइंटिफिकल डेवलपमेंट के बिना अब जयकारा नहीं लगाया जा सकता है। अब उसमें हमारे अभी वर्तमान के प्रधानमंत्री ने बीस साल के बाद में जोड़ा है जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंधान, है ना। ये उसमें अनुसंधान यानी रिसर्च की भी बातें हमारी की जा रही है। तो रिसर्च ही तो जो हमारा इशूज होता है, चाहे हम आज के डेट डेट में देखो कि ये आई सी आर का डेवलपमेंट जो है, Indian Council of Agricultural Research हो या आई सी एम आर है, Indian Council of Medical Research हमारा हो गया, तो ये सब अनुसंधान के कारण ही हमारा, है ना, इस प्रकार के विकास की परिकल्पना तुम कर सकते हो हमारे समाज में, ठीक है। तो इसमें तमाम ऐसे छोटी छोटी बातों का जिक्र किया गया है कि आज देखो आर टी ई है जो ये शिक्षा का अधिकार है, या आर टी आई है सूचना का अधिकार है, ये सब कहीं ना कहीं मानव को सशक्त कर रहा है, एक पूंजी के तौर पर बदलने के लिए हमारा बहुत ज़रूरी है। सबके लिए शिक्षा, सबके लिए स्वास्थ्य। आप सोचो कि प्राइमरी स्कूल्स की व्यवस्था ना हो, प्राइवेट स्कूल में तुम जाकर नहीं पढ़ाई कर सकते हो, तो तुम क्या अशिक्षित ही रहोगे समाज में? ऐसा नहीं हो सकता है। अगर स्वास्थ्य की सुविधा की विकसित करने की बात है, प्राइवेट सेक्टर्स में अगर अपने तुम शिक्षा का व्यवस्था, स्वास्थ्य के अगर सिक्योरिटी नहीं कर सकते हो तो प्राइवेट हॉस्पिटल सरकारी है हमारे यहाँ, पी एम सी एच है, एन एम सी एच है, आई जी I am S है, एम्स है, ऐसी व्यवस्थाएं हमारी वहाँ पर दी गई है। आधुनिक प्रौद्योगिकी की जहाँ तक बात है, चाहे आई टी की बातें करें या अन्य क्षेत्रों में, roadways construction, building construction, flyover construction, पुल बनाना, दिस दैट सब कुछ तुम देख सकते हो। अगर इसमें हम आधुनिक प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो पिछड़ जाएंगे। इंडस्ट्रियलाइजेशन तो मैं बार बार कह रहा हूँ, बिहार एक पिछड़ा राज्य है, अगर यहाँ पर औद्योगिक इकाई बैठाई जाए तो बहुत सारे लोगों को रोजगार दिया जा सकता है हमारा। कृषि श्रमिकों को प्रशिक्षण देना बहुत अनिवार्य है, क्योंकि देश की पैंसठ प्रतिशत पॉपुलेशन जो है हमारी ना कृषि पर कहीं ना कहीं आधारित है। अब ऐसे लोग जो अगर स्किलफुल नहीं होंगे, अगर इनको पुराने पद्धति से ही या ऑर्गेनिक तरीके से ही खेती को आगे बढ़ावा देने की बात की जाएगी तो देश की इतनी बड़ी जनसंख्या को पेट भी नहीं भरा जा सकता है, और काम तो खैर दूर की बात है। ये ना अगर सरप्लस प्रोडक्शन की जहाँ तक बात है, अगर नहीं सिक्योर हो पाएगा तो और लोग कोई कुछ अच्छा काम कर ही नहीं पाएंगे हमारा, तो ये बहुत ज़रूरी है। तो इसमें दो स्टोरी तुमको बता करके दिखाया गया है, सकल का और बिलास का, जो तुम लोग पढ़ भी चुके हो। इसको मैं ये पढ़ दे रहा हूँ कि कैसे ये है, हालांकि तुम लोग भी जानते हो इस बात को, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक ब्रीफिंग कर देता हूँ। जो इसमें दो मित्रों की कहानी बता रहा है, बिलास का और एक सकल है हमारे। और तुमको पता होना चाहिए कि सी बी एस ई ने नया पैटर्न जो लागू किया है उसमें केस स्टडी को बढ़ाने की बात कर रहा है, यानी कि पंद्रह नंबर का तुम्हारा केस स्टडी आएगा, इसलिए केस स्टडी को अच्छे से आप करिएगा, ये आसानी से नंबर देने वाला तुम्हारा है, है ना। तो दे रहा है कि इसमें बिलास और सकल की कहानी है, जिसमें सकल की आयु जो है बारह साल की है और उसकी माँ जो है शीला घर के कामकाज करती थी, उसके पिता जो थे बूटा चौधरी खेतों में काम करते थे। सकल घर के कामकाज को अपनी माँ की मदद करता था और अपने छोटे भाई जो जीतू और उसकी बहन सीतू थी उसको भी देखभाल किया करता था। उसके चाचा श्याम जो थे ना वो मैट्रिक तक की पढ़ाई किए थे, लेकिन वह घर में बेकार बैठे हुए थे क्योंकि उन्होंने कोई नौकरी वगैरह नहीं मिली थी। तो बूटा और जो शीला चाहते थे कि उनके बेटे सकल पढ़ लिख जाए और वो समाज में कुछ नौकरी पेशा कर ले, और उस गांव के स्कूल में नाम लिखवाने के लिए जोर देते थे, जिसमें उसने शीघ्र प्रवेश पा लिया, उसे पढ़ना शुरू किया।
और उसने उच्चतर माध्यमिक की परीक्षा अच्छे अंकों से पास कर ली, मतलब हायर सेकेंडरी प्लस टू तक की एग्जामिनेशन। और उसके पिता ने उसे अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए राज़ी कर लिया, बेटा तुम पढ़ो, पढ़ने में ही भलाई है। और उन्होंने सकल के लिए कंप्यूटर के व्यवसायिक कोर्स, जिससे वोकेशनल ट्रेनिंग वगैरह जो हमारी दी जाए जाती है, कमर्शियल ट्रेनिंग दी जाती है, उसके लिए उन्होंने बैंक से कर्ज ले लिया। और सकल भी काफ़ी टैलेंटेड बच्चा था और शुरू से ही पढ़ाई में काफ़ी रुचि उसकी थी। उसने काफ़ी लगन और उत्साह से अपने कोर्स को पूरा किया और कुछ ही समय के पश्चात उसने एक प्राइवेट फर्म में नौकरी मिल गई। इसके उसने एक प्रकार से सॉफ्टवेयर की डिज़ाइन भी किया और उसने सॉफ्टवेयर में फर्म को अपनी बिक्री बढ़ाने में सहयोग भी मिली। इसके बॉस ने उसके सेवाओं से प्रसन्न होकर उसको पदोन्नति यानी कि प्रमोशन दे दिया। ये तो कहानी। अब तुम सोचो कि गाँव में एक ऐसी कहानी के बारे में जिक्र जब की जाती है तो तुम देखोगे कि ऐसी कहानियाँ प्राय देखने को मिलती है कि जहाँ ज्वाइंट फैमिली रहती है, यानी कि पापा के भाई लोग या बहन लोग साथ में रहती हैं हमारी, तो वहाँ पर इसी तरीके की कहानी तुम्हारी है कि सकल के पिताजी जो थे बूटा सिंह और बूटा चौधरी और जो उसकी माँ शीला थी, बहुत पढ़ी लिखी हुई नहीं थी, है ना। और उसके तीन भाई बहन भी थे, एक तो सकल था, दूसरा जीतू और सीतू था। तो ऐसी तो कहानियाँ लगभग घरों में तुमको देखने को मिलती है। तो बचपन में बहुत छोटा इनकम होने के कारण अपने खेतों में काम किया करते थे, तो उसके छोटे बच्चों की देखभाल करता था। उसका एक चाचा भी था श्याम, जो पढ़ा हुआ था, मैट्रिक स्तर तक की पढ़ाई किए हुए था। तो मैट्रिक के बाद में क्या जॉब आज के वर्तमान समय में मिलेगा, यहाँ तो बड़े बड़े पोस्ट ग्रेजुएट सब बैठे हुए हैं, उनको कुछ काम ही नहीं मिल रहा है, तो मैट्रिक वाले को तो खैर काम ही नहीं मिल पाएगा। लेकिन हाँ, इतना है कि कुछ हद तक उसके मम्मी पापा का सकारात्मक सोच था। उसके घर में एक पापा चाचा जो भी है मैट्रिक तक ही पढ़ाई किए हुए थे, तो कम से कम उसको गाँव में ना शिक्षित माना जाता है। जहाँ पर बिल्कुल ही पिछड़े लोग रहते हैं, वहाँ पर इस स्तर के भी एजुकेशन जो होता है हमारा वो अच्छा माना जाता है। तो इस लिहाज से देखा जाएगा तो उसका परिवार रेस्पेक्टिव पढ़ा लिखा था। और उसके पापा मम्मी ने, सकल के मम्मी पापा बूटा चौधरी और शीला ने बोला कि बेटा तुम पढ़ो, पढ़ना चाहिए, है ना। और थोड़ा सा उत्साह और उमंग हमारा आ, सकल ने भी दिखाया, चूँकि सकल बचपन से ही पढ़ने लिखने में मेधावी था, प्रतिभाशाली था, लगन रुचि थी उसको। उसने उत्साह से काम किया, उसने हायर सेकेंडरी तक की पढ़ाई अच्छे से कर ली और उसके बाद में उसने कंप्यूटर ट्रेनिंग गेन कर लिया और उसने कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किए जो कंपनी को भी पसंद आ गया और इस तरीके से कंपनी में उसको प्रमोशन हमारा मिल जाता है। तो इस तरीके से देखो कि गरीब घर का बच्चा जिसके मम्मी पापा ने, है ना, पढ़ने लिखने पर जोर दिया, बल दिया और उसको लायक बनाने की उसके अंदर में पैशन था, जुनून था, तो वो कहीं ना कहीं अपने बच्चे को कंप्यूटर सेंटर तक पहुँचाने में कामयाब रहे। और स्वाभाविक है कि प्रमोशन मिला, अच्छी जॉब पेशा करता है बच्चा सकल, तो उसकी इनकम वगैरह बेहतर होगी। तो शुरुआत में तो गरीबी में संभव ही नहीं था वैसे बच्चों को पढ़ा पाना। इसके मम्मी पापा ने फिर भी साहस किया, बच्चे को पढ़ाया, बच्चे ने भी लगन से अच्छी पढ़ाई की। तो वो हमारा नेशनल लायबिलिटी नहीं बल्कि एक नेशनल एसेट, यानी कि जिसको हम लोग राष्ट्रीय परिसंपत्ति के तौर पर देखेंगे।
अब वो सॉफ्टवेयर डिजाइनर बन गया तो समाज को लीड न कर रहा है, अच्छी इनकम लाता होगा तो उसके मम्मी पापा को जीवन गुजर बसर काफ़ी अच्छे से हमारा होता होगा और समाज में एक उसकी अपनी एक सामाजिक पहचान जो गरिमापूर्वक तरीके से अपने समाज में अपने खुद को निर्वाह कर लेता होगा। ठीक है, दूसरी तरफ उसी की एक मित्र हैं, गाँव में तो होते हैं ना अगल बगल एक ही प्रकार के जब लोग हमारे रहते हैं तो अलग अलग ढंग का आ, लोगों से दोस्ती मित्रता हमारी बन जाती है, जो सोशल सर्कमस्टांस से हमारा होता है, जो सामाजिक हमारा एक सर्कमस्टांसेस होता है, वहाँ पर उसको आ, ये करना पड़ता है, उसकी घनिष्ठता बढ़ जाती है हमारी। तो उसी में एक लड़का है बिलास। बिलास भी उससे एक साल छोटा था, ग्यारह साल का लड़का था। वह सकल के गाँव में ही रहता था। बिलास के जो पिता थे महेश, वो मछुआरा का काम किया करते थे। बिलास जब केवल दो वर्ष का था तो उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। उसकी माँ गीता ने मछलियाँ बेचकर अपने परिवार का पालन पोषण किया और जमींदार के तालाबों में मछलियाँ खरीदती और निकट के मंडियों में हमारी बेचती थी। इस प्रकार से मछलियों का जो सेलिंग करके वो एक दिन में बीस से तीस रुपये कमा लेती थी। बिलास गठिया का रोगी बन गया। बिलास अब स्वाभाविक है कि गरीबी जहाँ होती है, जहाँ पर ये अशिक्षा होती है, वहाँ पर क्या खाया जाए क्या पिया जाए ये तय नहीं करता है, साइंटिफिकल अप्रोच नहीं, बल्कि डिपेंड करता है कि आय कैसी आपकी है, है ना, और कितना मतलब तुम न्यूट्रिशन वाला डाइट सिक्योर कर पाते हो ऐसा। तो अब सोचो कि जिसके पिता का साया अगर दो साल की उम्र में उठ गया हो, गरीब परिवार रहा होगा, तो उसकी माँ इतनी ज़्यादा तो सक्षम और पढ़ी लिखी नहीं है तो, तो नहीं ये न्यूट्रिशन वाला डाइट उपलब्ध करा पाती है। तो दुर्भाग्यवश ये बिलास जो लड़का था उसको गठिया की शिकायत हमारी हो जाती है और उसकी माँ के पास में इतने पैसे भी नहीं होते कि किसी डॉक्टर को दिखा पाती, है ना। मेडिकल केयर भी इसके लिए बड़ा अबूझ पहेली बना हुआ था। वह स्कूल भी नहीं भेज सकती थी, है ना, और उसकी पढ़ने में रुचि भी नहीं थी। थोड़ा बहुत तो दुर्भाग्य अपने जीवन का व्यक्ति का भी रहता है। उसी विषम परिस्थिति में सकल ने पढ़ने में रुचि दिखाई तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गया, लेकिन जब बिलास ने उसमें उत्साह नहीं दिखा, उसने कोई एक्साइटमेंट नहीं दिखाई, इंटरेस्ट नहीं दिखाया, है ना, तो यहाँ पर दे रहा है कि उसके माँ के पास इतने पैसे भी नहीं थे और मैंने बोला कि उसका दुर्भाग्य कुछ बिलास का भी रहा होगा जो उसने रुचि नहीं दिखाई। इसके अलावा खाना पकाने में अपनी माँ को मदद करता था, अपने छोटे भाई मोहन को भी इसकी देखभाल करनी पड़ती थी। सकल जैसा ही कहानी इसका भी था, बहुत ज़्यादा अच्छी इनकम इसके मम्मी पापा का हमारा नहीं था और दुर्भाग्य से इसके पिताजी नहीं थे और माँ थी और कोई स्किलफुल लेडी नहीं थी, कोई पढ़ी लिखी टैलेंटेड महिला नहीं थी कि जो स्किल के बेस पर उसका इनकम बहुत बेहतर हो। वो ज़मींदारों के ये क्या कहते हैं तुम्हारा तालाबों से मछलियाँ खरीद के जाती थी, बीस तीस रुपया कमाती थी, उसे किसी तरीके से उनका गुजर बसर हमारा होता था। कुछ समय के बाद में उसकी माँ बीमार पड़ गई, उसकी देखभाल करने वाला भी कोई नहीं था, परिवार में उनकी सहायता करने वाला भी कोई नहीं था। बिलास भी उसी गाँव में मछलियाँ बेचने के लिए बाध्य हो गया और अपनी माँ की तरह वह भी इस काम में हमारा लग गया। तो सोचो कि जो माँ बीस से तीस रुपया कमाती थी, उसके अगले जनरेशन में भी उसके बिलास की भी हालत जो है एक अस्वस्थ बालक के तौर पर बहुत ज़्यादा स्वस्थ नहीं कर सकते हैं, या बारह पंद्रह साल की उम्र कोई ऐसी उम्र नहीं होती है कि तुम कमर्शियली जब तुम्हारे पास में स्किल नहीं हो तो बहुत तुम बड़ा ये क्या कहते हैं तिलिस्म कर दोगे या इनकम का स्तर काफ़ी ऊँचा हमारा हो सकता है। तो गठिया का रोगी होने के बावजूद भी घर की आर्थिक हालात और तमाम प्रकार के ऐसी जो कंडीशंस हमारी हो गई, वो कहीं ना कहीं आ, उसका जीवन एक तरीके से सोचो कि बर्बाद हो गया हमारा, उसी छोटी सी जॉब पेशा में वो हमारा लग गया। तो इस तरीके से दे रहा है कि दोनों जो इसमें एक एक्टिविटीज़ की बात कर रहा है कि क्या दोनों मित्रों के बीच आपने कोई अंतर पाया या वह कौन सा अंतर थे, उसका अंदाज़ा तुम लगाओ। दोनों केस स्टडी पढ़ने के बाद तुम्हें पता चल ही गया होगा। इसमें एक एक्टिविटी दे रहा है कि पास के किसी गाँव या झुग्गी इलाकों में आप जाइए और अपनी उम्र के किसी लड़के या लड़की का स्टडी करें जो बिलास और सकल जैसी परिस्थितियों का सामना कर रहे होंगे। कितने तो सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो हम लोग की क्लास में उनकी कहानी कहीं ना कहीं सकल और बिलास से मिलता जुलता होगा। तो कहीं ना कहीं अपने सेल्फ से भी रियलाइज़ कर सकते हो या अपने अड़ोस पड़ोस में लोगों का आकलन कर सकते हो कि कैसे उनका गुजर बसर होता है, कैसे तुम अच्छा कर सकते हो। और देखो एजुकेशन ने उसकी मम्मी पापा की विल पावर ने कैसा रोल प्ले किया लाइफ में कि ये देखो ये सकल है, सकल एक एडवांस आईटी प्रोफेशनल बन गया और दूसरी तरफ बिलास देखो वही मछली पालन और जैसे तैसे करके अपना गुजर बसर करके जीवन जीने के लिए हमारा बाध्य हो गया। तो देखो ऐसे एजुकेशन, हेल्थ और जो लाइफ का जो इन्वेस्टमेंट हमारा होता है मानव संसाधन में, ये कैसे ज़्यादा आगे बढ़ करके नेशनल एसेट में कन्वर्ट हमारा हो सकता है। तो नेक्स्ट यहाँ पर एक्टिविटीज़ जो था आप देखेंगे अपने अड़ोस पड़ोस में इसका पता करने का प्रयास करोगे। तो अब यहाँ सकल और बिलास की जो कहानियों का बेस पर आधारित जो एक एनालिसिस हमारी दी हुई है, इस पर हम लोग जिक्र करते हैं। तो दे रहा है कि दोनों का अध्ययन करने के बाद में तुमने देखा कि सकल स्कूल जाता था जबकि विशाल स्कूल नहीं गया। सकल शारीरिक रूप से हृष्ट पुष्ट और स्वस्थ था और उसे बार बार डॉक्टर के पास जाने की जरूरत भी नहीं पड़ती थी। बिलास को गठिया रोग हो गया था। इसके अलावा डॉक्टर के पास जाने के साधन नहीं थे। आ, सकल ने कंप्यूटर की डिग्री प्राप्त की थी और सकल के एक प्राइवेट फॉर्म में नौकरी मिल गई। बिलास वहीं काम करता रहा जो उसकी माँ करती थी। इसके अलावा माँ की ही तरह परिवार के पालन पोषण करने के लिए उसकी आयु काफ़ी कम थी हमारे। तो अब देखो इसमें होता क्या है कि दोनों में कंपेरिजन करने की बात कर रहा है। सकल ने विषम परिस्थितियों में ही बहुत अच्छी स्थिति तो नहीं कहा जाएगी सकल की भी, लेकिन फिर भी उसने स्कूल जाना स्वीकार किया है ना। रेस्पेक्टिव उसका स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा था। उसके रिस्पेक्ट में बिलास की अगर कहानी देखी जाए तो ना स्कूल गया ना ही उसका स्वास्थ्य अच्छा रहा। इसके अलावा सकल ने रुचि दिखाई, डिग्री प्राप्त कर ली, अच्छे फार्म हाउस में उसकी जॉब लग गई, जबकि बिलास बहुत कम उम्र में मछली पालन करके, बेच करके किसी तरीके से अपना गुजर बसर करने के लिए हमारा विवश हो गया। तो ये बहुत हद तक डिपेंड करता है तुम्हारे विल पावर यानी कि इच्छा शक्ति के ऊपर में। मैं बार बार बोलता भी हूँ कि घोड़े को समुद्र के किनारे ले जाया जा सकता है, उसको पानी नहीं पिलाया जा सकता है। यानी कि सब कुछ डिपेंड करता है तुम्हारा विल पावर के ऊपर में। इसी तरीके से बहुत सारे हम ही लोग के क्लास में स्कूल में बच्चे ऐसे हैं कि जिनके मम्मी पापा सक्षम नहीं होंगे, है ना, स्कूल भेज पाने की स्थिति में, लेकिन अपनी ज़रूरतों में कटौती करके किसी भी तरीके से स्कूल का फ़ीस जमा करते होंगे कि मेरा बेटा पढ़ेगा, आगे बढ़ेगा। लेकिन ये सब कुछ डिपेंड करता है तुम्हारे ऊपर में कि तुम्हारी कैसी विल पावर है और क्या तुम सकल बनना चाहते हो कि विलास बनना चाहते हो, है ना। तो सकल के मामलों में दिख रहा है कई वर्षों की शिक्षा और उसके श्रम की गुणवत्ता बढ़ाई, उसमें इन्वेस्ट किया गया, पैसा लगा, उसने भी काफ़ी मेहनत किया, तब जा कर के वो तुम्हारा स्किलफुल पर्सन बन पाया और उसने उसकी कुल उत्पादकता में उसकी वृद्धि हुई। कुल उत्पादकता देश में भी समृद्धि का योगदान करती है। इसके बदले व्यक्ति के वेतन के रूप में कुछ कार्य उनको दिया जाता है, उनके सैलरी वगैरह प्रोवाइड की जाती है, या फिर उनके पसंद के किसी दूसरे रूप में उसको ना एक हमारा रिटर्न बैक मिलता है। बिलास को उसके जीवन का आरंभिक भाग्य कोई शिक्षा स्वास्थ्य नहीं मिल सकी और माँ की भांति मछलियाँ बेचकर अपनी जीवन यापन कर सकता है, इसलिए वह अपनी माँ की तरह ही अकुशल श्रमिक का वेतन हमारा पाता रहा। तो देखो इसमें बताने का प्रयास कर रहा है कि शुरुआत में अगर हम बच्चों में इन्वेस्ट करें, बच्चा भी अगर उत्साह से पढ़ाई लिखाई करे तो एक आईटी प्रोफेशनल समाज को बहुत कुछ दे सकता है, लेकिन एक मछली बेचने वाला केवल और केवल हमारा मछली बेच सकता है, है ना। और उस तरीके से देखा जाए तो समाज का बहुत ज़्यादा उत्थान और प्रगति हमारी नहीं हो सकती है, है ना। और एक व्यक्ति की आय जो अगर इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करता है या तुम्हारा वो आ, आ, कुछ ऐसे आईटी सॉल्यूशंस प्रोवाइड करता है या टीचर्स होकर के सोसाइटी को लीड करने का प्रयास करता है, तो ये कहीं ना कहीं राष्ट्र परिसंपत्ति के भी हमारा फैक्टर्स के तौर पर इसको माना हमारा जा सकता है। इस तरीके से मानव संसाधन में दे रहा है कि शिक्षा और स्वास्थ्य जो होती है चिकित्सा सेवाओं के द्वारा निवेश के भविष्य में उच्चतम प्रतिफल प्राप्त किए जा सकते हैं। हाई उसमें प्रोडक्टिविटी और उसके रिटर्न बैक हमारे हो सकते हैं। लोगों में यह निवेश भूमि और पूंजी में निवेश की ही तरह होती है और व्यक्ति शेयर तथा बॉन्ड की भविष्य में उच्च प्रतिफल की आशा के निवेश करता है। तुम सब एक तरीके से समझो कि इन्वेस्टमेंट तुम्हारे अंदर में हो रहा है। ये एक समय आएगा जब मम्मी पापा रिटायर हो जाएंगे या सक्षम हो जाएंगे, उनको मेडिकल केयर की रिक्वायरमेंट बुढ़ापा में होगी, उनके चश्मे टूटेंगे, उनको हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना होगा, उनको अच्छे न्यूट्रिशन डाइट वगैरह देना होगा। तो ये सब दायित्व जो अभी मम्मी पापा तुम्हारे लिए कर रहे हैं, ये सारा का सारा जो है दायित्व जो है तुम तुम्हारे कंधों पर आ जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर हाँ ये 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 पैराग्राफ है। इन्वेस्टमेंट इन ह्यूमन रिसोर्स है ना? Human resource via education and medical care can give high rates of the return in the future वही बात हो जाएगी हमारी। तो इस तरीके, इस लिहाज से समझो कि आज जो इन्वेस्टमेंट तुम्हारी हो रही है, ये मम्मी पापा कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट जो कर रहे हैं, ये रिटर्न की उम्मीद में कर रहे हैं। तो नेक्स्ट एक बच्चा भी अपनी शिक्षा और स्वास्थ्य पर निवेश किया गया है और भविष्य में उच्च आय और समाज को बृहद योगदान देने के लिए प्रतिफल दे सकता है। यह देखा जाता है कि शिक्षित माँ बाप जो होते हैं, बच्चों के लिए शिक्षा पर अधिक निवेश करते हैं। ऐसा इसलिए होता है कि उन्हें स्वयं को शिक्षा का महत्व पता होता है और ये उचित पोषण और स्वच्छता के प्रति भी काफ़ी सचेत रहते हैं, सजग रहते हैं। इसी प्रकार वे अपने बच्चों में स्कूली शिक्षा और अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यकताओं का भी ध्यान रखते हैं और इस मामले में एक जो हमारा जो वर्चुअल साइकिल होता है है ना, यहाँ पर मैंने अंडरलाइन कर दिया है है ना, एक अच्छा चक्र बन जाता है कि जो पढ़े लिखे शिक्षित माँ बाप होते हैं, जो स्वस्थ माँ बाप होते हैं, वो एक गरिमापूर्ण जीवन जीते हैं और अपने बच्चों को भी ना इसी प्रकार के डिग्निटी लाइफ को जीने के लिए प्रमोट करते हैं। हेल्थ और हाइजीन का विशेष ध्यान रखा जाता है उनके घरों में, जहाँ पर मेडिकल बिल कम आता है, उस इन्वेस्टमेंट को कहीं ना कहीं एजुकेशन में बढ़ावा देते हैं, वो कहीं ना कहीं बच्चों को न्यूट्रिशन को भी ना प्रोवाइड करने में हमारा काम उनका आ जाता है है ना। जबकि दूसरी तरफ हेल्थ और हाइजीन के प्रति जो लापरवाह होते हैं और जिनकी इनकम काफ़ी कम होती है, वो विशेष साइकिल फॉर्म कर देते हैं, है ना। देरा जिस उसकी जस्ट उल्टा स्वयं भी अशिक्षित और अस्वस्थ असुविधित स्थिति में रहने वाले जो माँ बाप होते हैं, एक विशेष साइकिल फॉर्म कर लेते हैं और अपने बच्चों की तरह ही, अपने बच्चों की अपनी ही तरह सुविधाओं से वंचित जीवन जीने के लिए हमारे विवश कर देते हैं। नतीजा ये होता है कि एक तरफ लड़का सकल बन जाता है तो दूसरी तरफ लड़का जो है, बच्चा जो होता है, विलास की तरह एक लाचारी और अभाव का जीवन या रोगी जीवन कह सकते हो कि जीने के लिए हमारा विवश हो जाता है। एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा है कि country like a Japan have a investment in the human resource, they did not have any natural resources and these countries are developed rich और rich countries. They import, हाँ, uh, they import the natural resources uh, needed in their country. How did they become a rich or developed? They have a investment on the people, especially in the field of the education and health. These people have a uh, made efficient use of the other resources like a land and the capital, and efficiency and the technology in, involved by the people have uh, made these countries rich or developed. Example के तौर पर दे रहा है कि जापान एक ऐसा देश है जो मानव संसाधन पर सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट करता है, जबकि उनके पास में कोई प्राकृतिक संसाधन नहीं था उस समय के दौर में। और सबसे बड़ा दुर्भाग्य तो ये है कि जापान के जो जोग्राफिकल लोकेशन है, अगर तुम लोग मैप कंसल्ट करते हो तो देख सकते हो, वहाँ पर इतनी ज़्यादा अर्थक्वेक की घटना, पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा भूकंप और ज्वालामुखी वोल्केनिक इंसिडेंट हमारा वहाँ पर देखने को मिलता है। लेकिन देर आगे विकसित धनी देश है। आज के वर्तमान दौर में जापान की जो टेक्नोलॉजी होती है सबसे सुपर मानी जाती है और जो जापान की इकोनॉमिकल स्टेटस हमारा है, वर्ल्ड की सबसे बेस्ट इकोनॉमी में इसकी गिनती हमारी होती है। ये अपने देश के लिए आवश्यक प्राकृतिक संसाधनों का जो इम्पोर्ट करते हैं, आयात करते हैं और उस इम्पोर्टेड जो हमारा रॉ मटेरियल्स होता है उसका एक प्रॉपर यूटिलाइजेशन, चाहे इंडस्ट्रियल फॉर्म में हो या कमर्शियल फॉर्म में हो या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की जहाँ तक बात हमारी होती है, पूरी दुनिया में सबसे one of the best technological development हमारी जापान की मानी जाती है, है ना, ऐसा। और वहाँ के लोग विशेष रूप से शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में काफ़ी अच्छा निवेश करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। और इन लोगों ने भूमि और पूंजी जैसे संसाधनों का कुशल उपयोग किया और इन लोगों ने जो कुशलता और प्रौद्योगिकी विकसित की है, ये उसी के कारण आज धनी और विकसित देशों में इनकी गिनती हमारी होती है। तो देखो, एजुकेशन न केवल तुम्हें आ, मतलब गरिमापूर्ण जीवन जीने के आ, ये लायक बनाता है, बल्कि कहीं न कहीं तुम्हारी प्रोडक्टिविटी को भी हमारा है ना इन्हांस करने में इसका एक अपना रोल होता है। और आप शिक्षा के बल पर खुद का विकास करके समाज को भी विकसित कर सकते हो और यही समाज एक स्वस्थ और सभ्य राज्य की जो वातावरण हमारी फॉर्मेट होती है, जो कहीं ना कहीं नेशन डेवलपमेंट, राष्ट्र विकास की भी कार्य हमारी करती है। और आज की डेट में देखोगे कि सरकार भी इस अहमियत को समझती है, या जापान वाले टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट की बातें हो, इन्वेस्टमेंट की बातें हो, इन्हांसमेंट की बातें हो, या तुम्हारा सकल और विलास की कहानी हो, इससे तुम अंदाज़ा लगा सकते हो कि शिक्षा स्वास्थ्य जो होती है हमारी और एक बेहतर आय जो होती है कैसे जीवन में लोगों के बदलाव हमारे लाती है। ठीक है, तो इस पर अगला जो कहानी है पुरुषों और महिलाओं के आर्थिक क्रियाकलापों के बारे में, उसका क्लासिफिकेशन एंड जो भी उस पर एनालिसिस की गई है कैसे इसको हम लोग इन्फीरियर और सुपीरियर संदर्भ में इसको हम लोग स्टडी कर सकते हैं, इसको हम लोग नेक्स्ट क्लासेस में इसको हम जिक्र करेंगे। इस वीडियो में यही है। तो मैं लगे हाथ ये भी अपील करूँगा बच्चों से कि ये कहानी केवल पढ़ करके ना क्वेश्चन बनाने के लिए आप नहीं तैयार हुई है, क्योंकि इकोनॉमिकल संदर्भ में ये बातें तुमको पता होना चाहिए कि वर्तमान में जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है ये Economics को क्लास सिक्स से बच्चों को पढ़ाने के लिए बोल रही है। तो आर्थिक समझ विकसित करना बहुत ज़रूरी है। जो इकोनॉमिकली अवेयर होते हैं ना, जो खास करके आर्थिक क्रियाकलापों की जानकारी अच्छी ढंग से रखते हैं, उनको ये सब थोड़ा सा जागरूकता समय से पहले आ जानी चाहिए कि उनके अंदर में जो इन्वेस्टमेंट है या कैसे स्किलफुल सोसाइटीज़ और स्किलफुल पॉपुलेशन का फॉर्मेशन करके हम एक सभ्य स्वस्थ समाज का निर्माण कर सकते हैं, वो बच्चे आगे चल के अच्छे कार्य कर, कार्य करते हैं। तो आप भी अपने मम्मी पापा के जो पूंजी निवेश है ना आपके अंदर में, उसको ज़ाया ना होने दें और अपने मम्मी पापा को गौरवान्वित होने का मौका दें और एक ऐसा लायक बच्चा बनो कि आगे आने वाले समय में अगर ओल्ड एज में आपके मम्मी पापा चले जाते हैं तो उनकी केयर और सर्वाइव करने की स्थिति में तुम रहो और समाज में गरिमापूर्ण जीवन हमारा जी सकते हो। ये तब हो सकता है जब आप शिक्षा के प्रति समर्पित रहेंगे, जब आप एक अच्छे स्वास्थ्य वाले व्यक्ति बनेंगे। जब आप एक अच्छी आय इनकम गेन करने वाले व्यक्ति बनोगे, इस लिहाज से देखा जाएगा तो आपका विकास जो है अन्य लोगों की अपेक्षा काफ़ी बेहतर मानी जाएगी। ठीक है, तो इस सेक्शन को आप कंसल्ट करो, देखो, और यदि कहीं फिर दिक्कत आती है तो आप बात कर सकते हो। ओके, ऐसे मैं डिटेल्स में काफ़ी अच्छा से इसको वर्णन करने का प्रयास किया है, लेकिन फिर भी बच्चों के अलग अलग अपनी कैपेसिटी होती है, उसमें कहीं दिक्कत आती है then you can ask any questions. Okay बाबू, चलो।